Hello friends, welcome to my channel GK current affairs circle. I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। उत्तर प्रदेश में काफ़ी अच्छी वैकेंसी निकाली गई है, जो कि पुलिस भर्ती और प्रोनाथ बोर्ड लखनऊ की तरफ से एसआई की वैकेंसी आ चुकी है, जो काफ़ी दिनों से पेंडिंग पड़ा हुआ था। आज चल रहा है हैशटैग modi_rojgar_do, जिसके वजह से आज 25 फरवरी है और आज के डेट में उत्तर प्रदेश पुलिस की वैकेंसी आ चुकी है, जो कि एसआई सब इंस्पेक्टर की वैकेंसी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दिया हुआ है सूचना में, जो कि 25/2/2021 का डेट है, यानी आज का डेट है। और यहाँ पे बताया गया है कि पुरुषों एवं महिलाओं के लिए उप निरीक्षक नागरिक पुलिस तथा पुरुषों के लिए प्लाटून कमांडर और पीएससी एवं अग्निशमन द्वितीय पदों के लिए भर्ती, सीधी भर्ती निकाला गया, जो 2020 से 21 के लिए ये वैकेंसी है। तो चलिए इस नोटिफिकेशन पे चलते हैं। जैसे ही लिंक पे क्लिक करते हैं तो आपका नोटिफिकेशन डाउनलोड होगा। मैं डाउनलोड ऑलरेडी कर चुका हूँ नोटिफिकेशन। तो चलते हैं और देखते हैं कि उसमें क्या-क्या दिया हुआ है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि नोटिफिकेशन को मैं डाउनलोड कर चुका हूँ और यहाँ पे देख सकते हैं उत्तर प्रदेश के सरकार की तरफ से वैकेंसी है, जो कि यूपी पुलिस की वैकेंसी है। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की बात की जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये फरवरी 2021 की वैकेंसी निकाली गई है और टोटल पोस्ट आप देख सकते हैं कि बताया गया है 9534 पोस्ट पे वैकेंसी निकाला गया है, जिनमें 9027 पोस्ट है आपका नागरिक निरीक्षक नागरिक पुलिस के लिए, चार सौ चौरासी पोस्ट है प्लाटून कमांडर के लिए और 23 पोस्ट है अग्निशमन द्वितीय अधिकारी के लिए। और यहाँ पे वेतन के बारे में भी साइड में दिया हुआ है। और नीचे की तरफ देख सकते हैं कि यहाँ पे बताया गया है कि कौन सा पद में और कौन सा कैटेगरी में कितना कितना वैकेंसी दिया हुआ है, जो आप देख सकते हैं कि अनारक्षित यानी अनरिजर्व में जनरल कैंडिडेट के लिए 3613 यानी ई डब्ल्यू एस का 10% है यानी 902 और अन-, अन्य पिछड़ा वर्ग यानी ओ बी सी के लिए 2437 और अनुसूचित जाति एस सी का दिया हुआ है यहाँ पे अट्ठारह सौ पंचानवे, एस सी एस टी जो भी है यहाँ पे 180 दे दिया है। टोटल 9027 पद पे जो कि निरीक्षक नागरिक पुलिस एसआई के लिए दिया हुआ है। नीचे की तरफ देखें तो काफ़ी चीज़ों में छूट की बात की गई है हॉरिजॉन्टल, यहाँ पे आप पढ़ लेंगे किनका किनका छूट मिलने वाला है। और यहाँ पे प्लाटून कमांडर की देख सकते हैं, दूसरी, दूसरा जो पद है प्लाटून कमांडर, जिसमें नागरिक जो है उसके लिए एक सौ चौरानवे, ई डब्ल्यू एस दस परसेंट यानी 48 है, पिछड़ा वर्ग के लिए 131, अनुसूचित जनजाति के लिए 101 और अनुसूचित, जनजात, जन अनुसूचित जाति के लिए 101 और अनुसूचित जाति के लिए 10, टोटल 484। और अग्निशमन के लिए नीचे में दिया हुआ है टोटल 23 पोस्ट है, जो कि अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइड किया हुआ है, आप देख सकते हैं। नीचे की तरफ देखे जाए तो यहाँ पे काफ़ी कुछ बताया गया है जिसे आपको पढ़ के समझना है। नीचे की तरफ काफ़ी है। मेन चीज़ है यहाँ पे कि आपका जो ऑनलाइन आवेदन होने वाला है ये फॉर्म का, जिसमें दिया हुआ है ऑनलाइन आवेदन की प्रारंभ तिथि होने वाला है 1/4/2021 यानी 1 अप्रैल 2021 से और अंतिम तिथि है तीस चार दो हज़ार इक्कीस यानी तीस अप्रैल रात्रि बारह बजे तक आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन भरा जाएगा। इसका आवेदन शुल्क है यानी चार सौ रुपया आपको सभी को पेड करना है, जो भी S C, S T, O B C, जो भी ई डब्ल्यू एस, सभी के लिए चार सौ रुपया रखा गया है, किसी को छूट नहीं दिया गया है, यानी चार सौ रुपया सभी को एप्लीकेशन फ़ी देना है। उसके बाद नीचे की तरफ दिया है कि कौन भर सकता है, इंडियन होना चाहिए। और उसके बाद शैक्षिक अर्हता यानी क्वालिफिकेशन बताया गया है कि उप निरीक्षक नागरिक पुलिस एवं प्लाटून कमांडर पीएससी पद के लिए अगर भरते हैं तो आपको सिर्फ एक सिंपल सा ग्रेजुएशन होना चाहिए, चाहे चाहे कोई भी स्ट्रीम में हो, आर्ट्स कॉमर्स साइंस, तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे अग्निशमन द्वितीय पद अधिकारी के लिए दिया हुआ है, जो कि आपका ग्रेजुएशन साइंस से होना चाहिए, तभी आप अग्निशमन यानी फायर सर्विस में भर सकते हैं ऑफिसर के लिए। और टिप्पणी में यहाँ पे दिया हुआ है कि अगर आप अपीयर या अपीयरिंग है तो आप इस फॉर्म को नहीं भर सकते, आप पूरा कंप्लीट है आपका ग्रेजुएशन तभी आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। उसके बाद नीचे की तरफ दिया हुआ है अधिमानी अर्हताएँ, कुछ अधिमानी अर्हताएँ दिया, इसे पढ़ सकते हैं। यहाँ पे बोला है प्रादेशिक सेना के न्यूनतम दो वर्षों की अवधि तक सेना की हो है तो उसमें छूट कुछ देगा। उसके बाद राष्ट्रीय कैडेट कोर यानी एनसीसी बी सर्टिफिकेट है तो आपको कुछ छूट दिया जाएगा। उसके बाद नीचे की तरफ एज की बात की जाए यानी आयु सीमा की बात की जाए तो एक सात दो हज़ार इक्कीस को आपका इक्कीस वर्ष हो जाना चाहिए और अट्ठाईस वर्ष तक का आप फॉर्म भर सकते हैं, जो कि एक सात उन्नीस सौ तिरानवे से दो हज़ार के बीच में अगर आपका इक्कीस से अट्ठाईस साल के बीच में आपका एज है तो आप अप्लाई कर सकते हैं इस फॉर्म को। उसके बाद नीचे की तरफ काफ़ी दिया हुआ है, जो वैवाहिक परिस्थिति दिया हुआ है आप पढ़ सकते हैं। शारीरिक स्थान की बात की गई है, भर्ती की प्रक्रिया की बात की है। इसका जो भर्ती प्रक्रिया होने वाला है, फर्स्ट में आपका एक ऑनलाइन टेस्ट यानी लिखित परीक्षा करवाया जाएगा, जो कि टोटल चार सौ नंबर का होने वाला है। और चार सौ नंबर में पहला एक सौ नंबर का आपका होने वाला है समान हिंदी का, दूसरा मूल विधि संविधान समान ज्ञान का एक सौ नंबर का, तीसरा नंबर संख्यात्मक एवं मानसिक योग्यता परीक्षा एक सौ नंबर, और चार नंबर दिया है मानसिक अभिसुरुचि परीक्षा यानी बुद्धि लंबी तार्किक परीक्षा एक सौ नंबर का। टोटल चार सौ नंबर का आपका एग्ज़ाम होगा, ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा। नीचे की तरफ बताया इसका जो टाइम आपको दिया जाएगा लिखित परीक्षा यानी ऑनलाइन परीक्षा का, जो कि दो घंटे यानी एक सौ बीस मिनट का टाइम दिया जाएगा। उसके बाद नीचे की तरफ बताया गया कि कितना परसेंट में आपका पास होगा। टोटल पैंतीस परसेंट आपको सभी के सभी में एक सौ में पैंतीस, एक सौ में पैंतीस, एक सौ में पैंतीस यानी सभी सेक्शन में पैंतीस परसेंट और ओवरऑल आपका पचास पचास प्रतिशत अंक होना चाहिए।
तभी जाके आपको आगे पास किया जाएगा। उसके बाद नीचे की तरफ बताया गया है कि ऑनलाइन आवेदन हो गया। उसके बाद नीचे की तरफ शारीरिक यानी मानसिक परीक्षा के बारे में बताया कितना ऊंचाई होगा, जो आपका फिजिकल स्टैंडर्ड होना चाहिए, यानी आपका जो हाइट होना चाहिए, ऊंचाई, जो सामान्य पिछड़ा वर्ग के जो है उनका एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर और जो एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं उनका 160 सेंटीमीटर रहना चाहिए। और सीना फुलाया हुआ आपको 79 सेंटीमीटर से चौरासी सेंटीमीटर आपको फुला के दिखाना है, यानी पाँच सेंटीमीटर का एक्सपेंशन होना चाहिए। और जो एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं उनका सतहत्तर सेंटीमीटर नॉर्मल और फुला के बेरासी सेंटीमीटर आपको दिखाना होगा। और यहाँ पे दिया हुआ है कि न्यूनतम पाँच सेंटीमीटर आपको फुलाव देना ही पड़ेगा, अनिवार्य है। उसके बाद महिला के लिए दिया हुआ है कि आपका ऊंचाई एक सौ बावन सेंटीमीटर और आपका जो अनुसूचित जनजाति का एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर और वजन बताया गया चालीस किलोग्राम आपका महिला का होना चाहिए। उसके बाद नीचे की तरफ दिया हुआ शारीरिक दक्षता, यानी आपका पीईटी यानी फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट, यानी 4.8 किलोमीटर की दौड़ होगा, जो कि 28 मिनट का टाइम दिया जाएगा मेल कैंडिडेट यानी पुरुष को, और 2.4 किलोमीटर आपका जो दौड़ होगा यानी 16 मिनट में वो महिला कैंडिडेट के लिए। टिप्पणी में बताया गया नीचे की तरफ जो भी लिखित परीक्षा भी शारीरिक मानसिक परीक्षा दक्षता परीक्षा होगा वो तिथि व समय के सूचना यथा समय अधिसूचित की जाएगी वेबसाइट पे, जो कि वेबसाइट का लिंक यहाँ पे बताया गया कि इस वेबसाइट पे आपको प्रत्येक दिन चेक करते रहना है। उसके बाद नीचे की तरफ दिया हुआ है, दिया हुआ है नीचे की तरफ चिकित्सा जांच यानी मेडिकल जांच होगा। उसके बाद अगर आप आगे क्वालिफाई करते हैं तो उसके बाद नीचे की तरफ दिया हुआ है सभी का कि कितना प्रतिशत और अधिक आयु वाले बताया गया कि क्या क्या है, आगे देख सकते हैं। नीचे की तरफ मेन तो चीज़ मैं बता दिया, और नीचे की तरफ टिप्पणियाँ कुछ कुछ दिया हुआ इंपॉर्टेंट है तो आप पढ़ सकते हैं। इसका नोटिफिकेशन का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। और नीचे की तरफ देखें तो सभी डॉक्यूमेंट के बारे में बताया गया है। ऑनलाइन आवेदन के समय में आपके पास क्या क्या डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए, प्रक्रिया क्या क्या है, नीचे की तरफ काफ़ी कुछ दिया हुआ है। ऑनलाइन आवेदन के समय आपके पास यानी जब भी अप्लाई करेंगे जब एक अप्रैल से, उस समय आपके पास जो शैक्षिक योग्यता वाले जितने भी डॉक्यूमेंट है, जैसे ग्रेजुएशन का है तो ग्रेजुएशन का आपके मार्कशीट या सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, क्योंकि अप्लाई के समय आपको मांगा जाएगा। यहाँ पे कहीं पे लिखा हुआ चलिए दिखाते हैं उसे। यानी जब भी ऑनलाइन आवेदन करें उस समय आपके आपके पास ऑनलाइन पद्धति के समय आपको जो भी प्रमाण पत्र है यानी ग्रेजुएशन का प्रमाण पत्र या सर्टिफिकेट वो आपको अपलोड करना पड़ेगा, अटैच करना पड़ेगा, क्योंकि आपको उस समय ज़रूरत पड़ेगा। तो आपके इस समय रजिस्ट्रेशन के समय ज़रूर रखें। तो इतना ही इन्फॉर्मेशन था, I hope कि ये इन्फॉर्मेशन सही लगा होगा। उससे पहले अगर जैसे कि एक पोस्ट आप देख सकते हैं कि ऊपर की तरफ दिया हुआ अग्नि रक्षक की पोस्ट है, जो कि टोटल तेईस पोस्ट बताया गया अग्नि अग्नि द्वितीय ऑफिसर के लिए, जो कि सिर्फ मेल कैंडिडेट ही इसमें अप्लाई करेंगे, जो कि साइंस से होंगे। तो इतना ही था इन्फॉर्मेशन। आई होप कि इन्फॉर्मेशन आपको सही लगा। सही लगा तो चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करते हैं ताकि इसी तरह का वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। Thanks for watching, धन्यवाद देखने के लिए।